एक बहुत ही शानदार खबर आई है कल कल शाम को, और वो आप अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। आ, आप सब ये विजुअल्स देख रहे हैं, ये माइनिंग के विजुअल्स हैं, बट ये साधारण माइनिंग नहीं है, ये एक ऐसी चीज़ की माइनिंग है जिसकी इस समय पूरे देश को नहीं पूरी दुनिया को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और वो है लिथियम। जी हाँ, ये वही लिथियम है जिसके बारे में हम आए दिन बात करते हैं, lithium ion battery. Lithium ion battery में जो लिथियम है उसकी हम बात कर रहे हैं। हुआ क्या है, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये बताया है कि जम्मू एंड कश्मीर में लिथियम का एक बहुत भयानक भंडार मिला है, बहुत बड़ा भंडार। ये दे, हमारे देश के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है। आपको पता है प्रियंका कि नेक्स्ट पाँच साल में, दस साल में, मुझे पीरियड याद नहीं एग्जैक्टली, लेकिन आफ्टर चाइना इंडिया जो है वो ईवीज का सेकंड बिगेस्ट मार्केट बनने वाला है।
हम्म। हम्म। और ईवी में इतना बड़ा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है,
ईवी में सारा गेम गेम बैटरी का ही है और बैटरी में सारा गेम लिथियम का है।
बैटरी का ही है, लिथियम का है। इनफैक्ट बजट में आपको याद होगा स्पेशली एलोकेशन रखी गई थी लिथियम आयन की, कि उसकी प्रोडक्शन को, उसके कंपोनेंट्स को कैसे बढ़ावा दिया जा सके इंडिया में।
बिल्कुल, अभी तक क्या होता है कि हम लिथियम आयन को कंप्लीटली, लिथियम को, लिथियम आयन नहीं, लिथियम को सिर्फ इंपोर्ट करते आए हैं ऑस्ट्रेलिया से, साउथ अमेरिका से। लेकिन अब जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कल शाम को आके बताया है कि हमारे पास मेजर फाइंड लिथियम की आई है, कोबाल्ट के भी चांसेस हैं होने के और काफ़ी चीज़ें। तो लिथियम में आप आजकल ईवीज की बात सुनी रहे हैं, ऑलमोस्ट हर ऑटो कंपनी ईवीज की बात कर रही है। हमारे साथ अविनाश गोरक्षकार हैं जिनसे मैं एक क्विक व्यू लेना चाहूँगा। वो इसलिए आप ये ना सोचें कि मैं सिर्फ नेशनलिस्ट फीलिंग्स की वजह से ये डिस्कस कर रहा हूँ, इसमें एक बिजनेस एंगल है। बिजनेस एंगल वो है कि अगर हम देश में लिथियम की आइनिंग माइनिंग होने लगी तो कॉस्ट बैटरी की नीचे आने की प्रोबेबिलिटी बहुत बढ़ जाती है, और अगर ऐसा हुआ तो जो आपको एक एवरेज सेडान अभी 12, 13, 14, 15 लाख की मिल रही है EV sedan compare to regular sedan जो 8-9 लाख की है, वो दोनों मैच हो सकती है। क्यों नहीं हो सकता ऐसा? uh, हमारे साथ अविनाश है। अविनाश, आपको लगता है कि अगर इस तरह की माइनिंग बढ़ गई जिसके चांसेस हैं, संकेत हैं, तो कॉस्ट एक ईवी बैटरी की नीचे आएगी और इसलिए व्हीकल की भी नीचे आएगी इंडिया में?
गुड मॉर्निंग अजय। बिल्कुल सही आपने कहा कि ये जो लिथियम फाइंड है जम्मू कश्मीर में, ये बहुत बड़ा पॉजिटिव यू नो फैक्टर है इलेक्ट्रिक व्हीकल के प्रोडक्शन के लिए। और मुझे लग रहा है कि जब ये पूरी तरह से माइन कमर्शलाइज होगी तो definitely you know prices will come down, क्योंकि जो मेजर कॉस्ट होता है इलेक्ट्रिक व्हीकल का वो बेसिकली उसके बैटरी का कॉस्ट होता है। तो बैटरी का कॉस्ट डिपेंडेंट होता है कि आप लिथियम इंपोर्ट करते हो या खुद यू नो माइन करके कंट्री से यूज करते हो। तो डेफिनेटली कॉस्टिंग के हिसाब से आपको जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की गाड़ियां है, कम से कम अभी इमीडिएटली तो नहीं, बट एक मीडियम टर्म में मुझे लग रहा है कि डेफिनेटली कीमतें कम होगी। और इसका एक और एक बेनिफिट होगा अजय कि कीमतें अगर कम होती है तो वॉल्यूम ग्रोथ भी बहुत तेजी से बढ़ेगा। अभी काफी लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीद नहीं रहे क्योंकि प्राइसिंग अगर आप आईसी इंजन की गाड़ियों को देखें तो डेफिनेटली थोड़ा प्रीमियम पे ये गाड़ियां बिकती है। तो definitely lower price will ensure that volume growth also picks up significantly in the future going forward.
ओके ऑलराइट, तो ये तो एक बहुत सिग्निफिकेंट न्यूज़, ये first significant mineral discovery India में किस तरह से गेम चेंजर हो सकती है पूरी ईवी इंडस्ट्री के लिए, इको ईवी इकोसिस्टम के लिए, ऑटो इंडस्ट्री के लिए, ये time will tell, but significant news जरूर है ये।